हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं monthlyreading करने जा रही हूँ आपके लिए, यानी कि August माह आपकी पर्सनल लाइफ में कैसा रहेगा। और मैंने इसी सिलसिले में ज़ोडिएक साइन लिया है CAPRICORN। CAPRICORN यानी Maker Rashi होता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। और रीडिंग में सबसे पहले मैं क्या देखूंगी, आपकी करंट सिचुएशन को देखूंगी, उसके बाद मैं आपके पार्टनर की एनर्जीज़ को देखूंगी, उसके बाद आपकी एनर्जी देखूंगी। तो इस तरह की रीडिंग होने वाली है, तो मेरे साथ बने रहिए। कुछ भी आपसे रेजोनेट करता है रीडिंग में लाइक दीजिएगा और फिर subscribe करना मत भूलिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और personal reading के लिए स्क्रीन पे आपको नंबर आ रहा होगा, तो मुझे मैसेज कीजिएगा, कॉल मत कीजिए, व्हाट्सअप मैसेज है वो मेरा, ठीक है, व्हाट्सअप मैसेज नंबर है, ठीक है। तो आप उसी पे मुझे मैसेज कीजिएगा, कॉल मत कीजिएगा, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ऑल राइट, सबसे पहले मैं आपकी करंट सिचुएशन को देखूंगी, फिर मैं आपकी पार्टनर की एनर्जी को देखूंगी। यूनिवर्स हमें गाइड करें, करंट सिचुएशन के बारे में बताइए। CAPRICORN August माह करंट सिचुएशन क्या चल रही है अभी, यूनिवर्स हमें गाइड करें, क्या चल रहा है अभी आप दोनों के बीच में, एंजल्स हमें गाइड करें। CAPRICORN के पार्टनर और इनके बीच में क्या चल रहा है, एंजल्स हमें गाइड करें। CAPRICORN के पार्टनर के बीच में और इनके बीच में क्या चल रहा है, यूनिवर्स हमें गाइड करें, एंजल्स हमें गाइड करें, ओके। तो सबसे पहला कार्ड है six of cups, okay, the world and three of cups. तो मुझे देखिए यहाँ पे ऐसा लग रहा है CAPRICORN आपकी लाइफ में कोई आप नया साइकिल शुरू करने जा रहे हो, ठीक है। यहाँ पे देखिए प्रिंसेस ऑफ कप्स की एनर्जी है, बॉटम वाला कार्ड जो है हमारे पास प्रिंसेस ऑफ कप्स का है। मुझे ऐसा लगता है कि आप कोई ना कोई इनिशिएट करना चाहते हो, कोई शुरुआत करना चाहते हो अपने जीवन में, छोटे लेवल से उसके बारे में सोच रहे हो, कोई कैजुअल रिलेशनशिप है या कोई किसी से रिश्ता रखना चाहते हो, ऐसा है कि जहाँ पे एक दोस्ती को आप कहीं ना कहीं प्यार का नाम देना चाहते हो, ऐसा मुझे बहुत से लोगों के लिए लग रहा है, पर ऐसा नहीं है। तो भी मुझे ऐसा लगता है कि सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है। यस, आप रिकन्सलेशन चाहते हो, किसी से प्यार मोहब्बत में रिकनसाइल होना चाहते हो, एक नया साइकिल शुरू करना चाहते हो। इवन आपका पहले ही कोई कनेक्शन कैजुअल लग रहा है इनसे जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, कोई आपके जीवन में टॉरस हो सकते हैं CAPRICORN, ठीक है। तो CAPRICORN आपके जीवन में कहीं ना कहीं कोई रिकन्सलेशन की बात आ रही है, ठीक है। आप एक नया साइकिल शुरू करना चाहते हो, पर उससे पहले आपका पुराना साइकिल ख़त्म होना चाहिए, ठीक है। आपके दिल में किसी के लिए प्यार आप इनिशिएट करना चाहते हो और इन्जॉय करना चाहते हो अपने रिलेशनशिप को, इस तरह की बातें आपकी करंट सिचुएशन में आ रही है, ठीक है। चलिए देखते हैं कि आपकी और क्या है सिचुएशन, यूनिवर्स हमें गाइड करें। चलिए देखते हैं कि आपके पार्टनर की एनर्जी क्या रहेगी August माह में। करंट सिचुएशन हमने देख ली है कि आप एक नया साइकिल और रिकन्सलेशन चाहते हो अपने जीवन में, ठीक है। ऑल राइट, एक दोस्ती को आप नाम देना चाह रहे हो, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है, लेकिन आप अनमैरिड मैरिड दोनों हो सकते हैं, सबके लिए ओपन है ये रीडिंग, ओके। चलिए देखते हैं।
CAPRICORN के जो भी पार्टनर हैं उनकी करंट एनर्जीज बताइए। अगस्त माह में किस तरह का मूड होगा इनका, इनकी खुद की एनर्जी क्या रहेगी, फीलिंग्स क्या रहेगी, ओवरऑल बताइए क्या एनर्जीज हैं CAPRICORN के पार्टनर। ओके, कोई भी हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए इनकी खुद की एनर्जी है डीप नोइंग, आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, नॉट फॉर यू। फीलिंग्स क्या है, पीस, चाहते क्या हैं, मेंडिंग, और इनका action all that glitter. Okay guys, थोड़े से कार्ड और लूँगी फिर मैं आपको क्लियर बताती हूँ, ठीक है। यूनिवर्स हमें गाइड करें। CAPRICORN के पार्टनर की एनर्जी बताइए क्या चल रहा है अगस्त माह में, कैसी रहेगी एनर्जीज। ऑल राइट, <clears throat> इनकी खुद की एनर्जी क्या रहेगी, किंग ऑफ सॉर्ड्स, आपके बारे में क्या सोचेंगे, two of swords, two of pentacles. Feelings क्या है, स्टार, चाहते क्या हैं, टेन ऑफ कप्स, और एक्शन नाइन ऑफ वॉन्ड्स। तो देखिए मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे आपके जो भी पार्टनर हैं वो एक्वेरियस भी हो सकते हैं और टॉरस मैंने जैसे कि बताया, ठीक है। ये अगस्त में क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल सोच है, ये किसी से नाराज़ लग रहे हैं, ठीक है। इनको ये पता है कि आप इनकी ज़िंदगी में अचानक आए हो और ऐसे टाइम पे आए हो जब वाकई में आप इनको आपकी ज़रूरत थी, ठीक है। ये जो आपके पार्टनर हैं कहीं ना कहीं आपकी ज़रूरत महसूस कर रहे हैं, आपके लिए कोई डेस्टाइन कनेक्शन सोच रहे हैं, ठीक है। आपका इनका कहीं ना कहीं भाग्य मिलाप है और कहीं ना कहीं आप इनके जीवन में ओल्ड एज तक रहोगे, ठीक है, यानी कि लॉन्ग टर्म तक रहने वाले इंसान हो। और ये अपनी लाइफ से किसी को कट ऑफ करने वाले हैं या फिर किसी को डिवोर्स दे रहे हैं, या ऑलरेडी आप जिनके बारे में पूछ रहे हैं वो डिवोर्स इंसान है, ठीक है। ये तीनों चारों बातें किसी भी तरह से मैच होती है तो देखिएगा, ठीक है। अदरवाइज़ ये इंसान किसी से नाराज़ हैं और ये किसी को कट ऑफ करने की सोच रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आपसे इनको डीप महसूस होता है, डीप कनेक्शन महसूस होता है और अंदर ही अंदर इनको प-, ऐसा मा-, महसूस हो रहा है जैसे कि आप इनकी ज़िंदगी में लॉन्ग टर्म तक रहोगे, ठीक है। आपके कारण इनको मतलब बहुत सारी चीज़ें रियलाइज़ हो रही है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। यहाँ पे आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, आपके बारे में ऐसा सोच रहे हैं कि आप ये सोचते हो इनके बारे में कि आपके लिए नहीं है, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं मतलब आप जगलिंग कर रहे हो इनके बारे में, आप स्टिल कन्फ्यूजन में हो, दो ऑप्शन को लेकर आप भी जगलिंग कर रहे हो, ठीक है। आपकी फीलिंग्स यानी कि आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या हैं CAPRICORN, आपके पार्टनर की फीलिंग्स ये हैं कि ये आपके पास आकर पीस महसूस करते हैं, ठीक है। आपसे रिकनसाइल होना चाहते हैं क्योंकि इनका विज़न आपके लिए बिल्कुल क्लियर है और ये आपके पास आकर इनको शांति महसूस होती है, ठीक है। यहाँ पे आपसे चाहते क्या हैं आपके पार्टनर, आपसे चाहते हैं शादी, कमिटमेंट, आपसे चाहते हैं कि दोस्ती को लॉन्ग टर्म तक रखें, ठीक है। लेकिन ये आपके ऊपर विश्वास नहीं कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे कार्ड में आ रहा है कि आप ये सोचते हो कि जैसे कि ये आपके लिए नहीं बने हैं, ठीक है, ये रिश्ता आपके लिए नहीं है, इसका भविष्य नहीं है रिश्ते का, इस तरह से ये आपके जो पार्टनर है आपके बारे में सोचते हैं, ठीक है। ये, ये जो है आपसे चाहते यही हैं कि आपसे आपसे इनकी चीज़ें सही हो, कमिटमेंट हो, आपकी चीज़ें दोस्ती में दोस्ती में है जो डेफिनेटली प्यार तक बदले, प्यार में डेफिनेटली कमिटमेंट हो, इस तरह की। इनका एक्शन क्या हो सकता है अगस्त में? ये अपने आप को गार्ड करके चल रहे हैं, इसलिए इनको एक्शन तो कुछ भी नहीं होगा इनका, ठीक है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कुछ चीज़ों के बारे में इनको सच्चाई पता चलेगी, ठीक है। पहले ये चमकती चीज़ों के पीछे भागते थे, लेकिन हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, इनको पता चल गया, ठीक है। यानी कि रिश्तों की पहचान करना इनको आ गया। अब ये डेफिनेटली किसी भी इंसान के पीछे नहीं भागेंगे, बल्कि जहाँ पे रिश्ते बन सकते हैं वहीं पे जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा इनका मतलब एक बिहेवियर था पहले, जो कि वाकई में हर चीज़ के पीछे पड़ जाना, चमकती चीज़ों के, खूबसूरती के पीछे, पैसे के पीछे भागना, लेकिन अब रिश्तों की समझ इनको आ रही है, इसलिए अपने आप को गार्ड करके चलेंगे। ये डेफिनेटली बहुत कुछ मतलब सोच समझ समझदारी से काम करना चाहते हैं। तो इनका एक्शन कुछ नहीं होगा, ये अपने आप को गार्ड करके चल रहे हैं, इसलिए एक्शन नहीं लेंगे, लेकिन इनको कुछ समझदारी है, कुछ रियलाइजेशन ज़रूर होने वाले हैं, ठीक है। तो CAPRICORN आपके पार्टनर की इस तरह की एनर्जी थी। चलिए देखते हैं कि आपके लिए क्या है, आपकी एनर्जी क्या रहेगी अपने इस पार्टनर के लिए। यूनिवर्स हमें गाइड करें। CAPRICORN अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचेंगे? CAPRICORN की एनर्जी बताइए यूनिवर्स। ओके, सबसे पहला कार्ड है आपकी एनर्जी यिंग, यांग की एनर्जी है नंबर वन। आप अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचोगे? To the sea, feelings, no place like home, चाहते क्या हो, truth be told and action. Okay, थोड़े से कार्ड और ले लेते हैं, फिर हम डिस्कस करेंगे इन सब चीज़ों को। ओके, CAPRICORN की एनर्जी बताइए, अगस्त माह में अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचेंगे, क्या फील करेंगे? CAPRICORN क्या सोचेंगे आप अगस्त माह में, एनर्जीज बताइए। रिश्ते को इनकी खुद की एनर्जी क्या रहेगी? द व्हील, वाओ। पार्टनर के बारे में क्या सोचेंगे? थ्री ऑफ कप्स, फीलिंग्स क्या हैं, चाहते क्या हैं, and last one is six of swords, यानी कि एक्शन। ओके, देखिए CAPRICORN आपकी क्या एक्शन हो सकते हैं, आपकी क्या एनर्जी रहेगी अपने पार्टनर के बारे में, वो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले देखिए कार्ड यहाँ पे आप खुद होगे कोई एक्शन लोगे, क्योंकि आप चाहते हो कि रिश्ते में जो है आप लीड करके चलें, ठीक है। यहाँ पे द व्हील का कार्ड है, मुझे ऐसा लगता है कि आप किस्मत के भरोसे नहीं हो, किस्मत आपके पक्ष में आएगी, इनको ये लगता है, यानी कि आपको ये लग रहा है, ठीक है। ये आपके कार्ड निकाले मैंने, नीचे वाली डेक आपके लिए है, ठीक है, कि आपकी अगस्त माह में एनर्जी अपने पार्टनर के बारे में क्या रहेगी, ठीक है। तो आपकी खुद की एनर्जी रहेगी कि आप वाकई में, जैसे कहते हैं ना, भाग्य आपका पक्ष में रहेगा और आप खुद ही होके कुछ करना चाहोगे, यानी कि एक्शन आपकी तरफ से आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या है, आप अपने पार्टनर के बारे में, यानी कि जिनकी एनर्जी हमने निकाली थी उसके बारे में क्या सोचोगे, उनसे एक रिलेशनशिप बनाने की सोचोगे, लेकिन टू द सी, यानी कि फ्लो के साथ चलना चाहते हैं ये इंसान, ऐसा सोचोगे। ये रिलेशनशिप में है आपसे, लेकिन ये फ्लो के साथ चल रहे हैं, कोई एक्शन नहीं लेंगे आपके लिए, ठीक है।
ऐसा आपके द्वारा सोचा जा रहा है। और यहाँ पे देखिए क्या है, फीलिंग्स क्या हैं आपकी, आपकी फीलिंग्स ये हैं कि आपको ये लगता है कि इनके सिवा कोई और फिट नहीं होता आपकी परिस्थितियों में। ये जो है फाइव ऑफ सॉर्ट्स का कार्ड है, इनके आप इनके यानी कि आपके दिमाग में थोड़ी सी टेंशन है ऑप्शंस को लेकर, पर और कोई फिट होते हुए आपकी नज़र में नहीं है, ठीक है। आपकी आप चाहते क्या हो अपने पार्टनर से? आप चाहते हो आपके पार्टनर जो है मुखौटा खोल के सामने आए, सच्चाई बताएं, कोई सच्ची बात है या कुछ सीक्रेट है तो उसको बताएं, ठीक है, क्या चाहते हैं क्या नहीं। और आप चाहते हो इनसे कि आप ये जो है हार्ट की हीलिंग करें आपकी, ठीक है। ये हीलिंग वाला कार्ड होता है तो कोई ना कोई पारिवारिक पारिवारिक समस्या, कोई पारिवारिक जो ड्रामा चल रहा है उसको ख़त्म करके हील होंगे आप लोग, ठीक है। तो आप चाहते हो अपने पार्टनर से कि सच बोलें और अपने और इनके बीच में जो चीज़ें चल रही है उसको हील करें, ठीक है। आपका एक्शन क्या होगा? आप इस रिलेशनशिप से ब्लेस्ड हैं क्योंकि आपने इस इंसान से जितना चाहता उससे कहीं ज़्यादा मिला है, ठीक है। अब आप विक्टोरियस होना चाहते हो तो कोई ना कोई एक्शन तो आप लोगे विक्ट्री के लिए, ठीक है। यहाँ पे विक्ट्री का कार्ड है तो डेफिनेटली कोई ना कोई जीत की जंग जो है आप जीतने वाले हो, ठीक है। कोई ना कोई जंग जीतने वाला कार्ड है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप इस रिश्ते में जो भी कर, कर सकते हो करोगे और जीत हासिल होगी आपको, ठीक है। तो एक्शन तो आपकी तरफ से लग रहा है, आपके पार्टनर की तरफ से कोई एक्शन नहीं लग रहा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ऐसा लगता है कि आप थोड़ा सा सच सुनना चाहते हो, उसके बाद ही एक्शन लोगे, ठीक है। तो इस तरह से CAPRICORN आपके पार्टनर की और आपकी एनर्जी मैंने बताई है अगस्त माह के लिए। अगर आपसे स्टोरी लाइन मैच करती है तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और जाते जाते लाइक दीजिएगा और subscribe करना मत भूलिए, ठीक है। तो अगर रीडिंग मैच हो रही तो अभी लाइक के साथ subscribe कर दीजिएगा। इस तो चले जाएंगे तो फिर आप वापस नहीं लौट के नहीं आएंगे, ठीक है। अब वापस लौटना है मेरी रीडिंग्स को देखने के लिए तो यस subscribe ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट रीडिंग में फिर से मिलती हूँ गाइस, बाय बाय।